हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? तो मैंने आप लोगों को डिमांड चैप्टर पूरा का पूरा पढ़ा दिया था। क्लास 11th की इकोनॉमिक्स की बात कर रहा हूँ। थियरी ऑफ डिमांड मैंने पूरा का पूरा कवर करा दिया अच्छे से। आपने नहीं देखा तो playlist के अंदर जाके जरूर चेक करना। और आज मैं Term 1 के लिए एक नया चैप्टर आपको सिखा रहा हूं क्लास, जो कि है elasticity of demand. Elasticity of demand यानी कि डिमांड चैप्टर से ही क्लास ये इंटरकनेक्टेड है और ये चैप्टर न्यूमेरिकल चैप्टर और थियरी दोनों मिक्स है। तो आज मैं इसकी थियरी की बात करूंगा। मैं गारंटी देता हूं क्लास की इससे बेहतर आपको कहीं समझ नहीं आओगा जितना बेहतर आपको आज की पूरी वीडियो देखने के बाद। अगर नहीं आता तो वीडियो डिसलाइक कर देना, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, ध्यान से लेकिन समझना अच्छे से, नोटबुक निकाल लेना। Elasticity of demand चैप्टर समझते हैं। सर आपने डिमांड तो पढ़ा दिया हमें और उसके अंदर एक लॉ भी पढ़ा रखा है कि किसी भी चीज का प्राइस बढ़ेगा तो उसकी डिमांड घटेगी और प्राइस घटेगा तो उसकी डिमांड बढ़ेगी, लेकिन प्राइस बढ़ेगा डिमांड घटेगी, प्राइस घटेगा डिमांड बढ़ेगा, तो ये तो क्वालिटेटिव स्टेटमेंट हो गया। कितना प्राइस के बढ़ने से कितना डिमांड घटेगा ये तो लॉ ऑफ डिमांड ने नहीं बताया। भाई घटने का मतलब 10 से 9 भी होता है, 10 से 7 भी होता है, 10 से 1 भी होता है, तो घटना तो तीनों सिचुएशन में घट रहे हैं। मेरे नंबर 10 में से पहले 9 आए थे, अब मैंने घर वालों से बोला कि भाई मेरे नंबर कम हो गए, तो कम का मतलब 10 से 7 भी हो सकता है, 8 भी हो सकता है, 10 से 1 भी हो सकता है, 0 भी हो सकता है। तो कितना कम हो रहा है इसके बारे में लॉ ऑफ डिमांड नहीं बताता, जिसकी वजह से हम लोगों को पढ़ना पड़ता है Elasticity of demand, यानी कि ये बताएगा आपको कि एक्चुअल में डिमांड में चेंज कितना आया है। समझ रहे हो बात को, चेंज कितना है। तो Elasticity of demand में तीन तरह की इलास्टिसिटी होती है, ध्यान से समझना। सबसे पहला है प्राइस इलास्टिसिटी, दूसरा होता है इनकम इलास्टिसिटी, तीसरा होता है क्रॉस इलास्टिसिटी। क्योंकि आपको ये नहीं पढ़ना, आपके सिलेबस में नहीं है, तो जो आपके सिलेबस में मैं आज सिर्फ उसकी बात करूंगा। ग्रेजुएशन में जाओगे आप तब आपको ये सब सीखने को मिलेगा। तो आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं price elasticity of demand. Even आपके चैप्टर का जो नाम है वो क्या है, प्राइस Elasticity of demand. अब ये क्या है ध्यान समझते हैं, हेडिंग डाल लो class, price elasticity of demand. Price elasticity of demand. अगर किसी भी कमोडिटी का प्राइस चेंज होगा तो प्राइस के चेंज होने से डिमांड भी चेंज होगा। प्राइस के कितना चेंज होने से डिमांड कितना चेंज होगा, that is called price elasticity of demand. It measures change in demand Due to change in price of the commodity. साथ साथ लिखते चलना क्लास। किसी भी कमोडिटी का प्राइस अगर चेंज होता है तो प्राइस के चेंज होने से डिमांड चेंज होगा, वो तो आप लॉ ऑफ डिमांड में पढ़ चुके हो। बट यहां क्या कहता है कि अगर किसी भी कमोडिटी का प्राइस चेंज हुआ तो प्राइस चेंज होने की वजह से डिमांड में कितना चेंज होगा, that is called price elasticity of demand. ठीक है, it is a quantitative statement. ये कैसा स्टेटमेंट है? क्वांटिटेटिव स्टेटमेंट है, यानी कि ये एक्चुअल में बताता है कि कितनी क्वांटिटी चेंज होगी डिमांड में अगर किसी भी कमोडिटी का प्राइस चेंज होगा। तो प्राइस चेंज होने की वजह से डिमांड चेंज होता है, लेकिन प्राइस कितना चेंज होगा तो डिमांड कितना चेंज होगा, एक रिस्पॉन्सिवनेस यहां पे शो होता है, that is called elasticity of demand. It is quantitative statement. Okay, law of demand के बारे में थोड़ा सा लिख देता हूं क्लास, क्योंकि वहां पे पूछा जा सकता है। लॉ ऑफ डिमांड कैसा स्टेटमेंट होता है? It is a law of demand is a law of demand is a qualitative statement. वो क्वालिटेटिव स्टेटमेंट है, वो बताता है कि प्राइस के चेंज होने से डिमांड चेंज होता है, प्राइस बढ़ेगा डिमांड घटेगा, लेकिन कितना कितना प्राइस बढ़ा तो कितना डिमांड घटेगा इस बारे में वो नहीं बताता। तो ये एक कैसा स्टेटमेंट है क्लास? क्वालिटेटिव, सॉरी मतलब कि it is a quantitative statement. और लॉ ऑफ डिमांड कैसा स्टेटमेंट होता है क्लास? Qualitative statement. ओके, आगे देखते हैं इसके बाद, ध्यान समझना क्लास। अगली हेडिंग है डिग्री। बड़ा यही आज की क्लास में आपको समझाने वाला हूं, इसीलिए क्लास आज की क्लास बोला था इंपॉर्टेंट है। आप वीडियो एंड तक देखना, आपको पूरा समझ आएगा, बहुत बेहतर समझ आएगा और आप इतना अच्छा समझ जाओगे कि आप किसी दूसरे को भी समझा सकते हो। अच्छा लगे अगर मेरी बात सच साबित हो तो वीडियो को लाइक जरूर करके जाना, चैनल सब्सक्राइब करके जाना, बिकॉज इस चैनल आप लोगों के लिए है, class 11th वालों के लिए सेपरेट बनाया है। तो यार सपोर्ट दिखाओ, प्यार दिखाओ, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाओ, सारे class 11th के दोस्तों को शेयर करो। Degree of price elasticity of demand, ठीक है, degree of price elasticity of demand, यानी कि Elasticity of demand को मेजर करने के लिए पांच डिग्री होती हैं। कितनी डिग्री होती है क्लास? पांच। तो हम पढ़ेंगे आज five degree of price elasticity of demand, यानी कि प्राइस Elasticity of demand को मेजर करने के लिए पांच डिग्री है। चलो मैं आपको पहले एक बात बता देता हूं, छोटी सी एक हम डिस्कशन करते हैं आज, ठीक है। पहले दो वर्ड का मतलब समझते हैं और फिर हम आगे चलेंगे। पहला वर्ड का मतलब क्या होता है? इलास्टिक, और दूसरा वर्ड का मतलब क्या होता है? इनइलास्टिक। तो बेटा इलास्टिक का मतलब क्या है? रबर इलास्टिक होता है ना, जो चेंज हो जाता है, आप देखते हो रबड़ का साइज खींचोगे चेंज हो जाएगा, तो वो इलास्टिक है। और इन, इन का मतलब होता है नो, ध्यान रखना अगर इन लग जाए प्रीफिक्स में तो इन का मतलब क्या होता है? नो। तो इन इलास्टिक मतलब नो इलास्टिक, तो इलास्टिक और इनइलास्टिक, लाइक कंप्लीट पूरा, इनकम्प्लीट मतलब अधूरा, है ना।
तो इलास्टिक यानी कि जहां पर डिमांड चेंज होगा, ध्यान समझना, जहां पर डिमांड चेंज होगा किसकी वजह से, due to change in price. अगर प्राइस की वजह से डिमांड चेंज होगा, अगर प्राइस के चेंज होने की वजह से डिमांड चेंज होगा तो हम क्या बोलते हैं बेटा उसको, हम बोलते हैं डिमांड इलास्टिक है। अगर प्राइस के चेंज होने से डिमांड चेंज होता है तो हम बोलते हैं डिमांड इलास्टिक है। लेकिन अगर प्राइस के चेंज होने से डिमांड नहीं चेंज होगा, यानी कि डिमांड डज नॉट चेंज, अगर डिमांड चेंज नहीं हो रहा है, लाइक सॉल्ट, अगर सॉल्ट महंगा हो गया तो क्या नमक कम खाने लगोगे आप? चीनी सस्ता हो गया तो ज्यादा चीनी डालोगे आप चाय में? नहीं। तो यानी कि demand for that product is inelastic, demand does not change due to change in price, यानी कि प्राइस के चेंज होने से डिमांड चेंज नहीं होता तो डिमांड इनइलास्टिक है। प्राइस के चेंज होने से डिमांड अगर चेंज होता है तो डिमांड इलास्टिक है। सिंपल सी बात है, अगर किसी चीज की डिमांड बदलती है तो उस चीज की डिमांड इलास्टिक है, और अगर किसी चीज की डिमांड नहीं बदलती है तो उस चीज की डिमांड इनइलास्टिक है। तो हालांकि इलास्टिक और इनइलास्टिक समझ आ गया। अब मैं इन पांच के पांच डिग्री को समझाने जा रहा हूं, ध्यान से और अच्छे से समझना। उसके बाद हम मेथड्स पे चलेंगे Elasticity of demand को कैलकुलेट करने के लिए, और मेथड कैलकुलेट करके हम उसको बिल्कुल फिनिश कर देंगे, ठीक है। चलो आओ जरा फटाफट इस चैप्टर को फिनिश करने के लिए पहले लिखते हैं। पांच डिग्री है ना, तो आप एक काम करो, सबसे पहले आप एक काम करो, ऐसे एक नंबर लाइन लो मेरे साथ साथ, एक नंबर लाइन कॉपी को क्लास आप फोल्ड कर लेना, ठीक है, मतलब कि आप कॉपी को एक लैंडस्केप से साइज में रख लेना। तो ऐसे एक लाइन ड्रॉ करो, ठीक है, ये इस तरीके से एक लाइन आप ड्रॉ करो, एक लाइन ऐसे, ठीक है, ओके, इस तरीके से आपने एक नंबर लाइन बना दिया, ठीक है। फिर इन दोनों लाइन के बीच में एक लाइन ड्रॉ करो, इन दोनों लाइन के बीच में, फिर इन दोनों लाइन के बीच में एक लाइन ड्रॉ करो, ठीक है, और जो बाकी दो लाइन है उसके बीच में भी एक लाइन ड्रॉ कर लो। कुल मिलाकर आपने कुछ ऐसा किया, मैं शॉर्ट में दिखा देता हूं आपको, कुछ ऐसा, ठीक है। तो ये पांच डिग्री है ऐसे, ये पांच डिग्री है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं नंबर लाइन ड्रॉ किया है, क्योंकि पांचों के नीचे डायग्राम मुझे बनाना है, समझाना है, तो स्पेस चाहिए, इसलिए मैंने ऐसा बनाया, ठीक है। चलो तो अब हम पहले इसी पॉइंट पे आ जाते हैं, अच्छे से पहले पॉइंट को समझते हैं, ठीक है। तो जो पांचों की पांच लाइन तो आपने बना दिया, अब क्या करना है क्लास, आपको सबकी डिग्री देनी है। तो सबसे पहला है ED is equal to zero, शुरुआत करो जीरो से, पहला वाला ED is equal to zero है, और जो लास्ट वाला है ना, लास्ट वाला ये रहा, उसको लिखो ED is equal to infinity, ठीक है। पहला वाला ED जीरो, आखिरी वाला इन्फिनिटी। नंबर लाइन जैसे जीरो से लेकर पूरा इन्फिनिटी तक चलता है, वैसे ही ED जीरो है और ED infinity है, ठीक है। अच्छा, जो बीच में है उसको लिखो ED is equal to one.
जीरो, इन्फिनिटी और जो बीच में है ईडी क्या हो गया, वन के बराबर, ठीक है। अच्छा, वन और जीरो के बीच में जो है, तो ये जो पॉइंट है ये एक से छोटा है, लेस देन वन, ध्यान रखना ED is less than one. तो पहला जीरो, आखिरी वाला इन्फिनिटी, बीच वाला वन, वन से पहले और जीरो से बड़ा, तो ये लेस देन वन है। और आगे वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, ED is equal to more than one, तो ये होगा ED more than one, greater than one कह लो, मोर देन वन कह लो, एक ही बात है। तो ये पाँच डिग्री ऐसी है। सुनो मैं, मैं फिर से बता देता हूँ। पहला है जीरो, इन्फिनिटी, बीच में वन, लेस देन वन और मोर देन वन, ऐसे आपने पाँच के पाँच डिग्री बनानी है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो ये जीरो इन्फिनिटी सर क्या होता है, जीरो क्या इन्फिनिटी होता है, वन क्या होता है, लेस देन मोर देन, ये सारी चीजें क्लास में आपको समझाऊँगा, ध्यान से अच्छे से समझना भी, ठीक है। तो ये पाँच डिग्री हो गई। अब इनके नाम की बात करता, पहले मैंने पहले एक लाइन खींचा, इन सब का मैंने आपको डिग्री दे दिया, अब, अब इनके नाम की बात करता। अगर कोई चीज जीरो है, अगर कोई चीज जीरो है इसका मतलब वो है ही नहीं भाई, सिंपल। अगर मैं, मैं बोलूं मेरे पास जीरो रुपए है, मेरे पास जीरो कार है, मेरे पास जीरो मोबाइल फोन है, इट मींस मेरे पास नहीं है। तो अगर एडी जीरो है तो इसका नाम होता है परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। ध्यान समझना, अगर ईडी जीरो है तो इसका मतलब तो खैर समझाऊँगा अभी, पहले आप नाम देख लो। अगर ईडी जीरो है तो क्या बोलते हैं, परफेक्टली इनइलास्टिक। इनइलास्टिक मतलब नो इलास्टिक, बिल्कुल भी चेंज नहीं है। अगर ईडी जीरो है that is perfectly inelastic demand, ठीक है। और अगर ईडी इन्फिनिटी है तो बिल्कुल उल्टा लिखोगे इसका, ठीक है, that is perfectly elastic demand, perfectly elastic demand. अगर जीरो है तो परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड है, और अगर इन्फिनिटी है तो वो परफेक्टली इलास्टिक डिमांड है। ईडी जीरो परफेक्टली इनइलास्टिक, ठीक है, और ईडी इन्फिनिटी परफेक्टली इलास्टिक। तो ये नाम आपने ध्यान रखना है, मीनिंग अभी समझाऊँगा। वन का मतलब होता है यूनिट, ध्यान रखना, वन का मतलब क्या है, यूनिट। तो वन मतलब यूनिटरी इलास्टिक। अगर ईडी वन के बराबर है it means ED is unitary elastic. नाम क्या बोलेंगे, यूनिटरी इलास्टिक। ईडी अगर वन के बराबर है तो ईडी क्या है बेटा, यूनिटरी इलास्टिक। यहां से काफी एमसीक्यूज पूछे जाएँगे, तो बहुत ध्यान समझना क्लास की कैसे कैसे एमसीक्यूज आपको आ सकते हैं। ईडी वन के बराबर है तो यूनिटरी इलास्टिक। अच्छा, वन से छोटा है, वन से छोटा तो क्या बोलोगे, लेस देन यूनिटरी। देखो सुनो, वन इज यूनिटरी, वन से छोटा लेस देन यूनिटरी, तो बेटा बताओ वन से बड़ा क्या होता है, मोर देन यूनिटरी। अगर वन यूनिट है तो वन से छोटा लेस देन यूनिटरी, वन से बड़ा मोर देन यूनिटरी। क्लियर है यहां तक? अब समझना ध्यान से और। अच्छा, ये जो लेस देन यूनिटरी है क्योंकि वो इसका पड़ोसी है, बिल्कुल इसके पास है, तो इसका एक और नाम भी होता है, इसका नाम है रिलेटिवली, ध्यान समझना, इसका रिलेटिवली है, रिलेटिवली इनइलास्टिक। ये परफेक्टली इलास्टिक है जीरो, But 0.2, 0.3, 0.4, 0.5, 0.7 that is relatively inelastic, मतलब इनइलास्टिक नहीं है बट हाँ उससे मिलता जुलता है। तो जैसा ये होगा पड़ोसी भी वैसा ही होगा। ये जीरो है परफेक्टली इनइलास्टिक, ये क्या है रिलेटिवली इनइलास्टिक। इस पॉइंट के दो नाम होते हैं, यानी कि आप इस पॉइंट को बोल सकते हो, मान लो इसका पॉइंट का नाम है ए, इसका नाम है बी, तो जो बी पॉइंट है वो लेस देन यूनिटरी भी कह लो या रिलेटिवली इनइलास्टिक कह लो, बात बराबर है। क्लियर है यहाँ तक। सी तो आपको पता है क्लास की यूनिटरी है, यानी ईडी इक्वल टू वन। अच्छा ये मोर देन यूनिटरी इसके बिल्कुल पास है, तो आप इसका नाम क्या दे सकते हो, रिलेटिवली इलास्टिक। क्या नाम दोगे, रिलेटिवली इलास्टिक। ये बिल्कुल इसके पास है तो क्या बोलेंगे, रिलेटिवली इलास्टिक। तो ये हो गया क्लास इस तरीके से पांचों के पांचों डायग्राम। मैं आपको रिपीट कर देता हूं एक बार, सुनो। जीरो लास्ट में इन्फिनिटी, वन, वन से छोटा, लेस देन वन, वन से बड़ा, मोर देन वन। जीरो मतलब परफेक्टली इनइलास्टिक और इन्फिनिटी मतलब perfectly elastic. One is unitary elastic, less than unitary, more than unitary, relatively inelastic, relatively elastic. इस तरीके से पांचों नाम, और अगर पांचों, अ, नाम और इसकी डिग्री याद होगी तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, लाइक कर दो क्लास अगर आपको समझ आ गया तो, ठीक है। अब हम इसके मीनिंग को समझते हैं, उसका डायग्राम को समझेंगे, ठीक है। ध्यान सुनो, तो मैं ये करके बता रहा हूँ, पांचों मैंने बना, बना दिया है। शुरुआत करते हैं जीरो से, ठीक है। शुरुआत में जीरो से कर रहा हूँ, ध्यान समझना, ओके। चलो, प्राइस चाहे बढ़े चाहे प्राइस घटे, अगर किसी भी सामान का डिमांड कांस्टेंट है तो इसका मतलब डिमांड परफेक्टली इनइलास्टिक है। प्राइस के बढ़ने और घटने से अगर किसी भी सामान का डिमांड चेंज नहीं होता है तो हम बोलेंगे परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। जैसे सॉल्ट है, मेडिसिन है, सस्ता हो गया महंगा हो गया, हम डिमांड उतनी करेंगे। क्या दवाइयां सस्ती हो गई ज्यादा दवाई खा लोगे? नमक सस्ती हो गई तो ज्यादा नमक भर भर खाओगे? या नमक महंगा हो गया तो नमक खाना छोड़ दोगे क्या आप? नहीं। अमीर लोग क्या दवाई का पूरा पत्ता खा लेते हैं और हम सिर्फ एक गोली खाते हैं? नो। तो यानी कहने का मतलब क्या है कि किसी भी चीमा, किसी भी चीज की डिमांड अगर परफेक्टली इनइलास्टिक, यानी कि प्राइस चाहे बढ़े चाहे प्राइस घटे, महंगा हो चाहे सस्ता हो, डिमांड आप उतनी ही करोगे जितनी आप करते थे, that is perfectly inelastic demand. अगर डायग्राम की बात करें एक्स जीरो वाई, तो इसका जो डायग्राम है ये बिल्कुल स्ट्रेट बनेगा। यहाँ पे आता क्वांटिटी डिमांड, यहाँ पे आता प्राइस, और ये डिमांड है। तो आप यहाँ पे क्या देख रहे हो, एक बार मीनिंग देखते हैं क्या है क्लास यहाँ पे, कि परपेंडिकुलर ऑन एक्स एक्सिस और पैरेलल टू वाई एक्सिस। ये एक्स एक्सिस पे परपेंडिकुलर है और वाई एक्सिस पे पैरेलल है। तो अगर मैं इसका स्केड्यूल बनाकर दिखाऊं आपको, स्ट्रेट, आप क्या बोलोगे, straight horizontal line, sorry straight vertical line parallel to X, जो पैरेलल है वो वाई एक्सिस है और परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस है। अगर मैं बोलूं प्राइस और डिमांड, ध्यान समझना, प्राइस दस था, डिमांड बीस है, प्राइस बारह हो गया, डिमांड अभी भी बीस है, यानी कि प्राइस सेम है, सॉरी प्राइस चेंज हो रहा है बट डिमांड चेंज नहीं हो रहा। That is perfectly inelastic demand, यानी कि when the price of a commodity changes but demand for that commodity is constant, that do not change, the situation is class, इसको इस सिचुएशन में क्या बोलते हैं क्लास हम लोग, परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। यानी प्राइस चेंज हो रहा है लेकिन डिमांड क्या है क्लास, कांस्टेंट है, तो उसको बोलेंगे परफेक्टली Inelastic demand. ओके, ये बात समझ आई क्लास। पहली चीज आपको परफेक्टली इलास्टिक का मतलब समझ आ गया, मैंने आपको डायग्राम बना के बता दिया। प्राइस इतना, डिमांड इतना, प्राइस अभी भी उतना, डिमांड इतना, प्राइस सॉरी प्राइस बढ़ रहा है, डिमांड तब भी उतना है, प्राइस घट रहा है तब भी डिमांड उतना है, यानी प्राइस के बढ़ने से या घटने से अगर डिमांड चेंज नहीं होता तो इसको बोलते हैं परफेक्टली इनइलास्टिक डिमांड। ओके <clears throat> चलो तो अब हम लास्ट वाले पे आ जाते हैं जरा, परफेक्टली इलास्टिक वाला, ये रहा पॉइंट, परफेक्टली इलास्टिक डिमांड। यहां देखो पहले वाले पॉइंट में क्या देखा आपने कि प्राइस चेंज हो रहा है बट डिमांड नहीं चेंज हो रहा, ये बिल्कुल उल्टा है। प्राइस तो चेंज होगा, बहुत थोड़ा सा चेंज होगा, ठीक है, ना के बराबर, बट डिमांड जो है, प्राइस, सॉरी प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस चेंज नहीं, प्राइस कांस्टेंट है बट डिमांड चेंजेस। प्राइस तो कांस्टेंट है, मतलब प्राइस में ना के बराबर चेंज है, बिल्कुल चेंज नहीं हो रहा, बट डिमांड चेंज हो रहा है। कैसे <clears throat> सुनो, प्राइस कांस्टेंट है, डिमांड चेंजेस। तो अगर इसका डायग्राम देखें हम लोग तो जैसा आपने पहले डायग्राम बनाया था ना, बिल्कुल उसका उल्टा है। तो पहले आपने कैसा डायग्राम बनाया था, वर्टिकल। अब क्या है क्लास, इस तरीके से, ये होता है इन्फिनिटी का, इन्फिनिटी का, यानी कि प्राइस इस लाइन की चौड़ाई जितना भी अगर चेंज होता है ना, थोड़ा भी प्राइस चेंज कर दिया, थोड़ा सा भी, तो डिमांड इन्फिनिटी तक पहुंच जाता है। इसका अगर मैं आपको आ, आ, पहले मैं उसको बता देता हूँ आपको, ये परपेंडिकुलर किस पे है, परपेंडिकुलर ऑन वाई एक्सिस है और पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। वाई पे परपेंडिकुलर है और पैरेलल किस पे है क्लास, एक्स पे, ठीक है। एक चीज और, इसका अगर मैं स्केड्यूल बना के दिखाऊं आपको, बिल्कुल उसका उल्टा बनेगा। वहां पर प्राइस जो है वो चेंज हो रहा था और डिमांड कांस्टेंट था। ये दूसरा एंड है, दूसरा कॉर्नर है, यहां पे क्लास क्या होगा, प्राइस सेम है लेकिन डिमांड चेंज हो रहा है। तो जब भी तुम्हें इस तरीके से एक डायग्राम, इस तरह से एक स्केड्यूल बना के दे देगा आपको और बोलेगा बताओ ये कौन सा सिचुएशन है, तो यहाँ पे प्राइस सेम है और डिमांड चेंज हो रहा है, तो परफेक्टली इलास्टिक, ईडी की डिग्री क्या है, इन्फिनिटी। और शुरू में प्राइस सेम था, सॉरी प्राइस कॉन्स्ट, प्राइस जो है वो थोड़ा बहुत बढ़ घट रहा था, लेकिन डिमांड सेम है, डिमांड बिल्कुल भी चेंज नहीं हो रहा, तो वो है परफेक्टली इलास्टिक और उसका डिग्री है जीरो। तो आपको डिग्री पूछ सकता है, आपको नाम पूछ सकता है, आपको डायग्राम बनाकर बता सकता है। क्लियर है क्लास यहाँ तक? तो इस सिचुएशन को बोलते हैं परफेक्टली इलास्टिक। यानी कि देखो मैं आपको एक बार लिख के यहां दिखा देता हूं, आपको समझ आ जाएगा। यहां जीरो है, यहां इन्फिनिटी है, यहां पे डिमांड बिल्कुल चेंज नहीं होगा, यहां प्राइस बिल्कुल चेंज नहीं होगा, समझ रहे हो। यहां डिमांड चेंज नहीं होगा चाहे प्राइस बढ़े घटे, यहां प्राइस चेंज नहीं होगा और डिमांड चेंज आएगा। इसका बिल्कुल ये परपेंडिकुलर है, इसका ये पैरेलल है, इसे बोलते हैं क्लास वर्टिकल, इसे बोलते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन, समझ रहे हो बात को। ये पैरेलल किसके है, ये पैरेलल है वाई एक्सिस के और ये पैरेलल है एक्स एक्सिस के। ये परपेंडिकुलर है वाई एक्सिस पे, ये परपेंडिकुलर है एक्स एक्सिस पे। तो इसको जीरो, इसको इन्फिनिटी, इसका होता है परफेक्टली इलास्टिक, इसका है परफेक्टली इलास्टिक। ऐसी कॉपी पे लिख के लिख के आप खुद भी प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो जीरो हो गया, इन्फिनिटी हो गया, दोनों का डायग्राम मैंने आपको बनाकर बता दिया, ठीक है। अब आते हैं ईडी इक्वल टू वन। ध्यान समझना बिकॉज यहां से एक थियोरेटिकल क्वेश्चन और बनेगा, मैं लिखवा दूंगा। हालांकि प्राइस अगर 20% से बढ़ता है, अगर प्राइस 20% से बढ़ा तो डिमांड भी 20% से ही घटेगा, यानी कि percentage change in price is equal to percentage change in demand. Price में और डिमांड में अगर सेम परसेंटेज चेंज आ रहा है तो हम इसको बोलेंगे ED is equal to 1, और 1 का मतलब क्या है, unitary elastic. Percentage change in price is equal to percentage change in demand. Price में और डिमांड में अगर आपको सेम चेंज देखने को मिलता है तो इसको बोलते हैं यूनिटरी इलास्टिक। क्लियर है यहां तक? जितना प्राइस ऊपर जाएगा, नंबर में नहीं, नंबर में नहीं, परसेंटेज में, जितना परसेंटेज प्राइस ऊपर जाएगा, बिकॉज प्राइस और डिमांड को आप कंपेयर नहीं कर सकते, दोनों की यूनिट अलग-अलग है। प्राइस रुपीस में आता है, अ, यूनिट नंबर्स में आता है, 2 किलो, 3 किलो, 4 किलो या फिर 2 यूनिट, 3 यूनिट, तो आप कंपेयर कर तभी कर सकते हो जब दोनों का परसेंटेज लोगे। तो percentage change in price is equal to percentage change in demand. तो आप चाहो तो ये कर्व बना सकते हो, आप चाहो तो एक स्ट्रेट लाइन बना सकते हो, मर्जी आपकी, यहाँ प्राइस यहाँ डिमांड। तो आपको क्या देखने को मिल रहा है क्लास कि प्राइस जितना परसेंट से घटेगा, अगर प्राइस 10 था और डिमांड था 20 और प्राइस मान लो बढ़ गया 20% से, तो डिमांड भी 20% से घटेगा। तो आप ये मत बोलना सर यहाँ 4 घटा दिया, यहाँ 2, नंबर में नहीं परसेंटेज में, 10 का 20% 2 बढ़कर 12 हो गया, 20 का 20% 4 घट के 16 हो गया। तो जितना परसेंट प्राइस बढ़ेगा उतना परसेंट आपका डिमांड कम होगा। और अगर कोई आपसे पूछ ले in situation of ED is equal to 1 unitary elastic, तो ये जो ग्राफ है इसका नाम होता है रेक्टेंगुलर हाइपरबोला। आप मैथ्स में पढ़ोगे आगे जाके पैराबोला, हाइपरबोला। तो when ED is equal to 1, the shape of demand curve is rectangular hyperbola. कैसा होता है? Rectangular hyperbola. सर इसका मतलब क्या होता है? बेसिकली मैथ्स में बताया जाता है, इसके अंदर जितने भी रेक्टेंगल्स बनेंगे सबका एरिया आपको सेम मिलेगा, ठीक है। तो ये रेक्टेंगुलर, आप देखो जितना प्राइस अप होगा डिमांड उतना ही नीचे। अगर मैं स्केल से अच्छे से बनाऊंगा तो बिल्कुल बराबर आएगा, प्राइस जितना ऊपर जाएगा डिमांड उतना ही नीचे आएगा, that is rectangular hyperbola. ED is equal to 1। Zero समझ आया, डिमांड बिल्कुल चेंज नहीं होगा। इन्फिनिटी में प्राइस जो है कांस्टेंट है, डिमांड चेंज होगा। और ईडी में 1 में बराबर बराबर यूनिटरी इलास्टिक रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, जितना प्राइस अप होगा उतना ही डिमांड नीचे होगा, एंड वाइस से वर्सा। अब आते हैं, देखो इधर देखो अगर आप थोड़ा सा, ये है 0 और ये है 1, इसके जो बीच में है वो लेस देन यूनिटरी या रिलेटिवली इलास्टिक है। सुनो मेरी बात ध्यान सुनना प्लीज, यहां पे बहुत ध्यान से। प्राइस अगर 20% से बढ़ता है, है ना, और डिमांड भी 20% से कम हो जाए, प्राइस अगर 20% से बढ़ेगा और डिमांड भी 20% से कम हो जाएगा तो उस सिचुएशन को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? Unitary elastic. Less than unitary में क्या है कि प्राइस बढ़ेगा 20% से और डिमांड घटेगा 20 से कम। प्राइस बढ़ेगा 20% से बट डिमांड जो घटेगा ना वो 20 से कम घटेगा। तो 20 से कम कितना होता है बेटा? 10, 9 भी हो सकता है, 8 भी, 12 भी, 15 भी, 18, तुम्हारी मर्जी है भैया, बस तुम कम कर देना, ठीक है। तो अब इसके डायग्राम की बात करते हैं। तो मतलब अगर यानी कि here percentage change in demand is less less than percentage change in price, और यहाँ पे here percentage change in demand is equal to percentage change in price, तो ये आ गया क्या? ये आ गया आपका यूनिटरी, है ना। Percentage change in demand is less than percentage change in price, तो लेस है तो लेस देन यूनिटरी, मोर है तो मोर देन यूनिटरी, है ना। तो यही डायग्राम समझाना था बेटा आपको, उम्मीद है आपको ये बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा। अलग अलग डायग्राम आप बना सकते हो, लास्ट में एक शॉर्ट डायग्राम भी बना के दिखाऊंगा इन सबका। ये बिल्कुल स्ट्रेट है और ये पड़ोसी थोड़ा सा ऐसे बेंट हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से क्लास एक स्टिपर डायग्राम आप इसे कह सकते हो। स्टिपर थोड़ा जल्दी नीचे आ रहा है, एकदम तुरंत ही नीचे आ गया है ना। तो यहाँ पे क्या है, ध्यान से सब लोग चेक करना कि मैंने सही सही बनाया है गलत बनाया, आप बताना। देखो प्राइस इतना है, प्राइस इतना है और डिमांड इतना है। प्राइस देखो बहुत ज्यादा बढ़ गया लेकिन डिमांड में चेंज कितना आया, थोड़ा, आप दिख रहा है ना, प्राइस बहुत ज्यादा ऊपर चला गया और डिमांड थोड़ा सा ही पीछे आया, तभी तो ये लेस देन है। लेस देन का मतलब क्या है कि प्राइस में चेंज ज्यादा है लेकिन डिमांड में चेंज थोड़ा है, तो लेस देन यूनिटरी। तो अब इसका डायग्राम अगर मैं बना चुका हूँ, स्केड्यूल बना के दिखा देता हूँ, P X Q D X, ध्यान समझना। प्राइस मैंने 10 ले लिया, डिमांड 20, अपने अपनी मर्जी से मान लिया मैंने। प्राइस बढ़ेगा कितना, 20% से 12, और डिमांड घटेगा सिर्फ 10% से, तो 20 का 10% 2, तो घटकर कितना हो जाएगा 18। तो प्राइस जो है 10 से बढ़कर 12 हो गया और डिमांड जो है वो 20 से घट के 18 हो गया। इस चीज को हम बोलते हैं लेस देन यूनिटरी इलास्टिक, यानी कि प्राइस में चेंज जो है वो परसेंटेज में ज्यादा है और डिमांड में चेंज कम है, तो लेस देन यूनिटरी। और देखो इसका डायग्राम सेम सेम सा क्यों बनाया मैंने, क्योंकि इसका पड़ोसी है, तो ये बिल्कुल स्ट्रेट है, ये बिल्कुल चेंज नहीं कहता डिमांड में, ये कहता है थोड़ा बहुत चेंज हो गया, ये कहता है बराबर बराबर चेंज हुआ है ना। वीडियो पॉज करके आप क्लास लिख सकते हो इन सब चीजों को। अब आते हैं लास्ट डायग्राम पे, दैट इज मोर देन। तो ये इसका पड़ोसी है, तो जैसा इसका डायग्राम बना है वैसे इसका बनेगा। प्राइस अगर 20% से बढ़ा और डिमांड भी 20% से ही कम हो गया, फिर तो ये यूनिटरी इलास्टिक हो गया ना। तो डिमांड अगर 20 से कम होता है तो लेस देन यूनिटरी, और डिमांड अगर 20 से ज्यादा होगा तो मोर देन यूनिटरी। और डायग्राम जो बनाओगे बिल्कुल इसका पड़ोसी, जैसा ये है ना, जैसा बिल्कुल स्ट्रेट है, तो ये भी स्ट्रेट बनेगा, थोड़ा सा फ्लैटर कह सकते हैं। वो स्टीपर था ना, जल्दी नीचे गिर गया था, ये थोड़ा सा बेंड तो होगा, सेम तो देखो बनेगा नहीं ना जब अलग अलग पॉइंट है तो।
तो आप देखो प्राइस इतना है, डिमांड इतना है, प्राइस थोड़ा सा बढ़ गया मतलब 20% से, और डिमांड देखो कितना ज़्यादा पीछे आ गया। फ्री हैंड से बनाना, कोई नंबर लिखना नहीं है। तो यानी आप यहाँ देख रहे हो डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंज है प्राइस में थोड़ा सा चेंज होने की वजह से, तभी इसे बोलते हैं मोर देन या रिलेटिवली इलास्टिक। तो मुझे प्राइस को ले लेना है 10 और डिमांड को ले लेना है 20। मुझे प्राइस को बढ़ाना कितने परसेंट से, 20% से, और डिमांड घटाना है 30% से। तो 20 का 30% 6, तो घटे कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। तो ये स्केड्यूल बता दिया मैंने आपको, सबका डायग्राम बता दिया, सबका नाम बता दिया आपको, और सबका मीनिंग समझा दिया। और रेक्टेंगुलर हाइपरबोला किसे बोलते हैं बेटा, जब ईडी 1 के बराबर रहता है। तो ये सारे के सारे क्लास में टॉपिक समझा दिया। वीडियो पॉज करके इनके डायग्राम को जरूर नोट कर लेना class, it's very very important. और इस चैप्टर में तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जा सकता है आपको, ठीक है। चलो तो मैं आपको एक बार फाइनली कंक्लूड करके दे दूं, सारे डायग्राम इकट्ठा बना के दे देता हूँ फाइनली कंक्लूड करके, ठीक है। ये तो आपने सबने बना लिया होगा। आओ जरा यहाँ पे देखो, मैं आपको छोटा सा एक ओवरव्यू दे देता हूँ, ठीक है, एक पेज में बना के। तो ये जीरो है एडी, ये इन्फिनिटी है, ये वन है, ये लेस देन वन है और ये मोर देन वन है। जीरो का नाम परफेक्टली इनइलास्टिक है, इसका नाम परफेक्टली इलास्टिक है, इसका नाम यूनिटरी है, इसका नाम है लेस देन यूनिटरी और इसका नाम है मोर देन यूनिटरी। ये रिलेटिवली इनइलास्टिक है और ये रिलेटिवली इनइलास्टिक है। इसका डायग्राम अगर मैं बनाऊं तो बिल्कुल स्ट्रेट और इसका डायग्राम बनाऊं तो बिल्कुल पैरेलल, ठीक है। वन मतलब बिल्कुल बीचों बीच या कर्व में रेक्टेंगुलर हाइपरबोला, ये ऐसा है तो इसका पड़ोसी भी थोड़ा ऐसा होगा, ये ऐसा है तो इसका पड़ोसी भी थोड़ा ऐसा होगा। तो ये हो गया पांचों का पांच डायग्राम, ये सारी चीज समझा दी मैंने आपको, ओके। तो अगर मैं इनको एक ही डायग्राम में बनाकर दिखाऊं आपको फाइनली, अगर मैं इनको एक ही डायग्राम में बना के दिखाऊं तो मैं कैसे बनाऊंगा, ध्यान समझना, ठीक है। आप जरा अच्छे से बना देता हूं, एक बार स्केल ले लेता हूं, अच्छे से बना देता हूं, ठीक है। तो आप इन सब का डायग्राम एक साथ देखो कैसे बनाएंगे, ठीक है। हम्म, देखो डायग्राम, ओके, ये हो गया, ये हो गया जीरो एक्स वाई। अगर मैं बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट बना दूं एक लाइन तो ये ईडी जीरो हो गया, ध्यान समझना, ये स्ट्रेट बना दिया तो ईडी बिल्कुल जीरो हो गया। और अगर मैं बिल्कुल ऐसे बना दूं इसको पैरेलल ऐसे बना दूं तो ये हो गया आपका ईडी इन्फिनिटी, ठीक है। आप जीरो और इन्फिनिटी का समझ लो पहले, जीरो और इन्फिनिटी को देख लो आप, ये बिल्कुल स्ट्रेट जीरो और ये क्या हो गया इन्फिनिटी। तो अगर मैं क्लास में बिल्कुल बीचों बीच एक लाइन ले लूं, यहाँ पे बीचों बीच एक लाइन ले लेता हूं ऐसे, तो ये ईडी इक्वल टू वन हो गया। थोड़ा सा नीचे ले लूं लेस देन वन, थोड़ा सा राइट ले लूं मोर देन वन। क्लियर है क्लास यहां तक? तो इस तरीके से, मतलब अगर कोई आपको ये बोलता है ऐसे, तो ये तो हो गया इन्फिनिटी, ठीक है, और ये हो गया जीरो, तो जीरो इन्फिनिटी का तो क्लियर हो गया। अब लेस देन मोर देन का मैं एक ही डायग्राम बना देता हूं, ध्यान से देखो, ये वन है, ये मोर देन वन है, ये लेस देन वन है, ये वन, ये मोर देन वन और ये लेस देन वन, ठीक है। जीरो वाई रख देना, प्राइस क्वांटिटी डिमांड। तो इस तरीके से देखो, अगर बिल्कुल नीचे लेस देन वन, बीच में वन और ये मोर देन वन, और ये हो गया जीरो इन्फिनिटी। आई होप कि आप लोगों का ये पांचों के पांच टॉपिक डायग्राम अच्छे से खत्म हो गया होगा, इलास्टिसिटी के पांच डिग्री अच्छे से खत्म हो गया होगा। अगली क्लास में मेथड्स पढ़ेंगे कैसे, अभी आपको सबका मीनिंग समझ आ गया कि लेस देन क्या है, मोर देन क्या है, जीरो क्या है। जब यहाँ पे क्या है, बराबर चेंज आएगा, यहाँ डिमांड में कम चेंज आएगा, यहाँ डिमांड में ज्यादा चेंज आएगा। जीरो में डिमांड बिल्कुल चेंज नहीं आएगा, इन्फिनिटी में प्राइस बिल्कुल चेंज नहीं आएगा, बस खत्म इस तरीके से। तो वीडियो अच्छी अच्छे लगे तो प्लीज कमेंट करना, जितने बच्चों ने देखा है बहुत मेहनत से मैंने आपको समझाया है, लाइक कमेंट और अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देना। टेक केयर, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।